जय हिंद सभी सैनिकों तथा भूतपूर्व सैनिकों का स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल में। OROP पर सबसे बड़ी गुड न्यूज आई। डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट ने एरियस भुगतान जारी किया। एरियस भुगतान की तारीख को बताया है तथा बढ़ी हुई पेंशन के क्या स्टेटस है उसके बारे में विस्तृत जानकारी दी है। मैं आपको बताता हूं। ये ट्वीट जो आप देख रहे हैं आपके सामने, ये डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट से है। इसमें कहा गया है कि revision possible for three lakh seventy nine thousand eight hundred forty one pensioners who saw an increase in monthly pension with their January 2023 payment. ये कहना चाहते हैं कि three lakh seventy nine thousand eight hundred forty one pensioners का जो बढ़ी हुई पेंशन है, महीने की जो बढ़ी हुई पेंशन है वो जनवरी के 2023 के पेमेंट के साथ वो देख चुके हैं। यानी कि इतने पेंशनर्स का की बढ़ी हुई पेंशन उनको दे दी गई है, खाते में उनके आ गए हैं मंथली पेंशन के साथ। अब आगे क्या कहते हैं ये कि out of thirty lakh eighty two thousand five hundred six eligible spurs pensioners for OROP revision, processing of four lakh fifty eight thousand five hundred nineteen pensioners has been completed successfully. ये कहना चाहते हैं कि तेरह लाख बिरासी हज़ार पाँच सौ छः एलिजिबल जो पेंशनर्स हैं उनमें से चार लाख अंठावन हजार पाँच सौ उन्नीस पेंशनर्स का रिवीजन का जो प्रक्रिया है वो सफलतापूर्वक पूरा कर लिया गया है। अब आगे ये बताते हैं एरियस भुगतान के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं डिफेंस अकाउंट के तरफ से। ये कहते हैं कि processing of remaining cases will be completed by 10 जनवरी 10 फरवरी 2023। कहना चाहते हैं कि बचा हुआ जो भी प्रोसेस है वो 10 फरवरी 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा। And arrears will be distributed from fifteen February 2023 onwards. और एरियर्स का भुगतान 15 फरवरी 2023 उसके बाद से शुरू कर दिया जाएगा। आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है, आपकी एरियर्स 15 फरवरी से आपके खाते में जाने शुरू हो जाएंगे या 15 फरवरी के बाद से ही शुरू कर दिया जाएगा। एक 15 फरवरी डेट दिया गया है, डेडलाइन दे दी गई है, एक साथ एक तरह से कह सकते हैं कि इनके बाद आपकी एरियर्स आपके खातों में जाने शुरू हो जाएंगे। आशा करता हूं कि यह समाचार आपको अच्छा लगा होगा। मिलेंगे दूसरी वीडियो में। जय हिंद।